नमस्कार दोस्तों, आयस माइट में आपका स्वागत है, मैं उतकर सिंग, आज हम बात करेंगे भारती समिधान के अनुछेद 32 पर, अनुछेद 32 क्या है? एक प्रकार का मूल अदिकार है, जो भारत के समिधान में वाडेत है, यह मवजुदा समय में छठों मूल अदिकार है, पहले यह सातों मूल अदिकार था, भारती समिधान में मूल रूप से पहले सात मूल अदिकार थे, लेकिन बाद ले 44 समिधान समसोधन द्वारा, एक मूल अदिकार संपत्य के मूल अदिकार को हटा दिया गया, अब भारती समिधान में 6 मूल अदिकार है, तो इन में अनु मामली की सुनुवाई करते हुई मुख्内 अधिस ऐसे बोबडे नेauer करते होँ कि हम अनुच्छीत 32 के तहत दावर याच्छकाओं को हथ रोत प्रयास कर रहे हैं। हमारे सुप्रीम कोट के मुख् Thi slipped कौन हैं?? ऐसे बोबड़े हो! इन्हों ने कहा, इन्हों ने एक पत्रकार से समंधित मामले के सुनवाई में कहा कि अनुछेद 32 के तहर दायरे अच्काओं को हतोसाहित करने का प्रयास कर रहे हैं हमारे 6 मुल अधिकार हैं, जो सम्यान के भाद 3 में वडित हैं अनुछेद 14-18 तक सम्ताग अधिकार हैं सम्ताग अधिकार कहा से कहा तक हैं, 14-18 अनुछेद 14-18 तक दूसरा अधिकार है मुल अधिकार, सोतंदर्टाग अधिकार अनुछेद 19-22 तक, सोतंदर्टाग मुल अधिकार 19-22 तक तीसरा है सोशण के बिरुद अधिकार अनुछेद 23 से 24 तक अनुछेद 23 और 27 सोशण के बिरुद मुल अधिकार है धर्म की सोतंतरता का अधिकार अनुछेद 25 से 28 तक है हमारा चौथा मुल अधिकार अनुछेद 25 से 28 तक है धर्म की सोतंतरता का अधिकार पचवा संस्कृती और सिच्छा संबंदी अदिकार संस्कृत और सिच्छा संबंदी अदिकार कितना है? अनुच्छेद उन्तिस और तीस ये पचवा मूल अदिकार है और छटवा मूल अदिकार कौन सा है? सम्मेधानी कुप चारों का अदिकार अनुछेद 32 इसमें से एक अनुछेद गायव हो रहा है अनुछेद 31 अनुछेद 31 में पहले था संपत्य के मुल अदिकार जिसको बाद में 44 संपत्यार संस्था द्वारा हटा दिया गया 32 अनुछेद क्या है संपत्यार के अपचारों का अदिकार या मूल अधिकारों में ऐसा मूल अधिकार है अगर बाकी पांच मूल अधिकारों का अगर हनन होता है तो ब्यक्ति या कोई संस्था अपने मूल अधिकारों के हनन के लिए उच्चे न्याले या उच्चेतम न्याले जा सकती है मतलब जो भी अगर मुल अधिकारों के हनन कर रहा है तो उसके खिलाब सुनवाई सुप्रिम कोर्ट ही करेगा अनुछित 32 के तहट दायर याचिकाओं को हतर साहिद करने का प्रयास कर रहा है मतलब बहुत सारे याचिकाओं अगर किसी के मुल अधिकारों का हनन हो रहा है तो डारेक्ट वो सुप्रिम कोर्ट ही जाता है अनुछित 32 के तहट वो अपने मुल अधिकारों के हनन को रोकने के लिए सम्मधानी कुप्चारों के अधिकार के अंतरगत सुप्रिम कोर्ट ही जाता है तो न्याधिस जी कह रहे हैं कि हम इसको हतर साहिद करना चाहते हैं हम इसको कम करना चाहते हैं अब चर्चा करते हैं इसके प्रहुंग इंदों की, मुखिन आदीस ऐसे बोड़े, सुप्रिम कोड के मुखिन आदीस ऐसे बोड़े ने कहा कि सर्वोच न्याले में अनुश्यत बत्तिस के तहट दाया रियाशिकाओं की भरमार है, मतलब बहुत सारी आचकाएं जिनमें मूल अधिकारों के हननन हुआ है, इस सर्वोच न्याले में भरमार है, लोग अपने मूलिक अधिकारों के हनन की इस्तित में समधित उच न्याले के पास जाने के बज़ाएं सिधे सर्वोच न्याले के समझ याचिका दायर कर रहे हैं, जबकि सम्धान के नुच्छी 226 के तहट उच नयालों को भी ऐसे मामलों में रिट जारी करने का अधिकार पदान किया गया है इसे कि मूल अधिकारों के हनन को रोखने के लिए मूल अधिकारों के खिलाफ अगर कोई सुनवाई करता है तो भारत में सुपरिम कोड को और हाई कोड को मतलब अब जिस राजी के हैं वहाँ का हाई कोट सुनवाई कर सकता अनुच्छे 226 के तहट और सुनवाई करता है लेकिन लोग अपने मुलद कारों कहनन होने पर सीधे सुप्रिम कोट जा रहे हैं इसलिए वहाँ पर बहुत जादे मामले पड़ चुके हैं लोग अपने यहां के अपने अस्थानिये अपने राजी के उच नैले के जाने के वजाए सीधे सिधे सुप्रिम कोट जाते हैं इसलिए नियाधीस जी कहा रहे हैं कि हम अनुच्छे 22 के तैयości माम लोगों हमकोश तोस्टाईद करेंगे हम कम करेंगे जिससे लोग अनुच्छे 226 के अंतरकत अपने राज जिर्टी के नाले में जाएं जहां पर कम आमले पड़े हुए हैं सुप्रीम कोट के पेच्छा अनुच्छे 22 समिधानिक अप्चारों का अधिकार है यह एक मौली का अधिकार है जो भारत के प्रतेग नागरिक को समिधान दोरा मानेता प्राप्ट अन्य मौली का अधिकारों को लागू करने के लिए सर्वच नाले के समझ याज का दायर करने का अधिकार देता है 6 मूलादिकार है बाकि 5 मूलादिकारों को मानता प्ताफ करने के लिए ये 6 मूलादिकार 22 सем laminarikizzaar गादिकार है जिसे सर्वच निजाले के समझ जाच का दायर करने का अदिकार देता है मतलब 6 में पांचो मूलादिकार को अगर कोई हननल करता है तो उसके लिए आप सुप्रिंग पोर्ड में जा सकते हैं उच्छेद 32 के ताहित यह आपको मूल अधिकार है हम कह सकते हैं कि सम्माधानिक उप्चारों का अधिकार स्वम में कोई अधिकार न होकर अन्य मौलिक अधिकारों का रच्छो पाया है मतलब आप बाकी मूल अधिकारों के रच्छा के लिए आप इस मौल अधिकार के अंतरगत न्याले में जा सकते हैं वो भी सर्वत्तम सर्वच न्याले में इसलिए डाक्टर मेटकर ने अनचेद 32 को सम्मिधान का सबसे मातपूर अनचेद बताया है और कहा है कि इसके बिना सम्मिधान अर्थ हीन है या सम्मिधान की आत्मा और हिर्दे है या डाक्टर भीमरा मिटगर ने समिधान सभा में कहा कि एनुछेत 32 समिधान की आत्मा है और या सभी मूल अधिकारों में सबसे स्रेष्ट है इसके बिना सभी मूल अधिकार अर्थहीन है सर्वोच नयाले के पास कभी भी मूल अधिकार के परवतन के लिए निदेश आदेश या रिट जारी करने का अधिकार है मतलब सर्वोच नयाले कभी मूल अधिकारों के परवतन के लिए निदेश जारी कर सकता है आदेश या रिट जारी कर सकता है इसको या अधिकार है सर्वो चिन्याले दोरा बंदी प्रतिच्छी करण, रिट, पर्मादेश, रिट, मतलब पहला है बंदी प्रतिच्छी करण रिट, हैप्स, काप्स रिट, पर्मादेश रिट, प्रतसेद रिट, उत्परेशन रिट और अधिकार प्रिच्छा रिट जारी कर सकती है सम्मयधानिक उप्चारों के अंतरगत कौन कौन से अधिकार आते हैं बंदी प्रतिछी करण, पर्मादेश, प्रतसेद, उत्प्रेशन और अधिकार पिछा जैसे मुल अधिकार आते हैं सम्मेधानिक प्रावधानों के मुताबिक राश्ट्रपती, राश्ट्री अपातकाल के दोरान मौलिक अधिकारों के प्रवातन के लिए किसी भी नहाले के समझ याच का दायर करने के अधिकार को निलंबित कर सकता है इसके अलावा अन्य किसी बेश्टित में इस अधिकार को लिंबित नहीं किया सकता है भारत में जितने भी समयधारी प्रावधान है इसके मताबिक अगर राष्ट्री आपतकाल ना लगा हो मतलब अगर राष्ट्वती राष्ट्री आपतकाल ना लगाया हो तो सभी जो अधिकार हैं उनको कोई निलंबित नहीं कर सकता है मतलब नियाले की समझ याचका दायर करने के जो अधिकार है नुच्छेद बत्तिस उच्छे नियाले या सरवचे नियाले के समझ याचका दायर करने के अधिकार राश्ट्री आपतकाल के समय खतम हो जाते हैं बाकि किसी भी समय इसके अलावा किसी भी समय इनको कोई खतम नहीं कर सकता नहीं इनके खिलाब कोई बड़ी कारवाई कर सकता है छोटी कारवाई भी नहीं कर सकता अनुशेत 32 जो आपको देता है कि नियाले के समझ याच्कादार करने का दिकार यह राश्ट्री अपातकाल के समय में अपने याप खतम हो जाता है और बाकी किसी भी समय राश्ट्री अपातकाल के अलावा किसी भी समय या दिकार खतम नहीं होता है मौली का दिकारों के परवातर के मामले में सर्वोच नयाले का मूल छेतरा दिकार तो है किन्द यह नयाले का बिसेशा दिकार नहीं है मतलब मौलिक अधिकारों के लिए सुनवाई में या सर्वोच नयाले का मूल छेतरा अधिकार तो है लेकिन उसका विसेशा अधिकार नहीं है उसका अन्य मामलों में सुनवाई विसेशा अधिकार है जैसे वो उच्छ न्याले से मामले जो सीधे सुप्रिम कोर्ट में जाते हैं या सरवच न्याले जब किसी मामले को अपने लिये लेता है उच्छ न्याले से अपने लिये सुनवाई के लिये लेता है ऐसे मामले उसके विस्था दिकार में हैं की मूल अदिकार वाले या सरवच नयाले का मूल शेत्रा दिकार इस अर्थ में है कि इसके तहत एक पीडित नागरिक सीधे सरवच नयाले में जा सकता है हाला कि या सरवच नयाले का विश्चे साथ दिकार नहीं है क्योंकि समिधान का निच्छे 226 के तहत उच्छे नयालों क को भी मौलिक अधिकारों के प्रवातन के लिए रिट जारी करने का अधिकार अनुछित 32 के अंतरगत सुप्रिम को दिया गया है और अनुछित 226 के अंतरगत उच्छे नियालों को दिया गया है इसलिए लोगों को चाहिए कि अनुछित 226 के अंतरगत सबसे पहले मौल अधि के तहट उच नयाले के माध्यम से राहत पतार किया सकती है वहाँ पीरित पच्छे को सरबत्म उच नयाले के समझ ही जाना चाहिए सरोच नयाले ने अपने कई निरिणों में कहा है कि जहां पर भी अनुच्छे 226 के तहट उच नयाले के माध्यम से राहत मिल सकती है तो भाई सुप्रीम कोर्ट जाओ क्यों जाना क्यों फाल तुमें सुप्रीम कोर्ट का समर बर्बाद करो वैसा तो बर्बाद करते हो अपना कोई भी मामला हो सीरिस सुप्रीम कोर्ट अरे भाई हाई कोर्ट भी जाओ खाली पड़ा बेठा है वर्ष 1957 में चंद्र कुमार बनाम भारत संग वाद में सर्व चिनावे ने अपने दिर्ड़े में कहा था कि रिट जारी करने को लेकर उच्च नैयले और सर्व चिनावे दोनों का दिकार छेतरद के मुल धाचे का एक हिस्चा है 1997 में चंद्र कुमार बनाम भारत संग वाद में सर्वोच नियाले ने अपने निर्ड़े में कहा था कि रिट जारी करने का दिकार उच नियाले और सर्वोच नियाले दोनों के छेतरा दिकार में है अब बात करते हैं इस व्योस्ता के बिरुद तर्क पर अतीत में ऐसे कई बार देखा गया है जब सर्वोच नियाले ने उच नियाले के मामलों को अपने पास स्थान अंतरित कर दिया था अतीत में ऐसे कई मामले इतिहास में आपको ऐसे कई मामले देखने को मिल जाएंगे जिसमें सरवच नयाले खुद उच नयाले से मामले को अपने पास स्थानांत्रित कर लेता है इसका सबसे ताजा उदारान हाल ही में तब देखने को मिला सबसे ताजा उदारान हाल ही में देखने को मिलता है जब सुपरिंग कोर्ट ने दिल्ली हाई कोर्ट से राश्टी राजधानी के सेंट्रल वश्टर प्रोजेक्ट हे तू भूम उपयोग से जुड़े मामले को अस्थानांत्रित कर लिया था मतलब इसकी सुनवाई हाई कोर्ट में चल रहे थी दिल्ली हाई कोर्ट में चल रहे थी लेकिन सुपरिंग कोर्ट ने उसको अपने अंतरगत सुनवाई करने के लिए कर लिया बलकि जो अपील करता थे याचिका करता थे इन्होंने ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं रखा था नहीं वो ऐसा सोचे थे उनकी सुनवाई हाई कोर्ट में चल रहे थी जबकि सुपरिंग कोर्ट ने उनके मामले को अपने यहां अस्थानांतर्ण कर दिया जब मामलों का इस तरह स्थानांत्रन किया जाता है तो याचिका करता अपील का अपना एक माध्यम खो देते हैं जो मामले को स्थानांत्रन नकी जाने के इस्तिम में उपलब्द होता है जब इस तरह अस्तानांत्रन होता है हाई कोड में अपील को सिदे सुपरिंग कोड में अस्तानांत्रन हो जाता है तो यह आचिका करता है अपील का माध्यम खो देते हैं अब बात करते हैं समिधान के नुच्छे 226 क्या है स्रमिधा 226 अन्य नयाले को नागरिकों के मौलिक अधिकारों के परवरतन अथवा किसी अन्य देश के लिए सभी प्रकार के रिट जारी करने का अधिकार पतान करता है स्रम य्यारी प्रकार में का परवरतन का थे यहां प्रकारिट को लेकर चलता है या किसी सामान्यला के प्रकार से नियाले की इस इस व्यवां के क्रवरतन है इसके प्रवर्तन के लिए सुनवाई नुच्य 226 के अंतरगत उच्य नियाले में होती है और इसका अदिकार छेत्र उच्य नियाले का दिकार छेत्र सुप्रिम कोड से इस मामने बहुत जादा है जहां एक और सरवच न्याले केवल मौली का दिकारों के हनन की इस्तित में ही रिट जारी कर सकता है वहीं उच न्याले को किसी अनुद्देश के लिए भी रिट जारी करने का दिकार है मतलब जहां पर भी सरवच नयाले केवल मौली का दिकारों के हनन पर ही रिट जारी कर सकता है उससे पहले नहीं सामान कानून दिकारों के हनन पर रिट नहीं जारी कर सकता है बलकि उच नयाले सामान कानून दिकारों के हनन होने पर भी रिट जारी कर सकता है इसलिए भाईया सीधी सी बात है अगर आपके मून अधिकारों का हनन हो रहा है तो सबसे पहले आप उच्छे ने आले में जाईए अगर आप उत्तर परदेश के हैं तो इलहाबाद उच्छे ने आले में आईए हम आपका स्वागत करते हैं फालतू में सुपरीम कोर्ड मत जाईए पैसा तो आपके पाल बहुत है लेकिन जिनके पास नहीं है उनके बारे में सोचिए फर्जी में पैसा मत खर्चा कीजिए ठीक है धन्यवाद अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए दोस्तों में सेर कीजिए चैनलों सस्क्राइब कीजिए देवाद